दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कवर करेंगे chapter wherethereisawheel। तो हम इसे स्टार्ट करेंगे, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने आपके कर्नाटका बोर्ड के इंग्लिश के क्लास ट्वेल्व के सिलेबस को पूरा कंप्लीट कर लिया है। अगर आपको सभी चैप्टर्स को देखना है तो सिंपली ऊपर आई बटन पर क्लिक कर दे, वरना दोस्तों हमारे चैनल में जाकर प्लेलिस्ट चेक करें, आपको सभी वीडियोस मिल जाएगा। और आप हमारे चैनल को भी Subscribe कर ले, क्योंकि जब भी मैं आपके सिलेबस से वीडियोस बनाऊंगा तो वो आपके पास पहुंच जाएगा। तो चलिए अब स्टार्ट करते हैं। तो ये जो चैप्टर है ना, ये हमें बताता है एक ह्यूज रेवोल्यूशन के बारे में जो हुआ था पुडुकोट्टई में, एक स्मॉल डिस्ट्रिक्ट है ये तमिलनाडु में। और ये जो क्रांति है यानी कि ये जो रेवोल्यूशन है ये हुआ था वोमेंस के लिए, जो वोमेंस ज़्यादा पढ़ी लिखी नहीं थी या वो वोमेंस जो बिल्कुल ही नहीं पढ़ी लिखी थी। तो पुडुकोट्टई में जितने भी वोमेंस थे ना, उन्होंने स्टार्ट किया था बाइसिकलिंग यानी कि साइकिल सीखना उन्होंने स्टार्ट किया था, क्योंकि उन्हें ऐसा लगता था या उन्हें ऐसा बताया गया था कि अगर वो साइकिलिंग करेगी ना तो उनके लिए ये फ्रीडम होगा, यानी कि उनके लिए ये आज़ादी होगा। और ये जो सभी वोमेंस हैं ना, इन्हें साइकिलिंग सिखाया जाता था बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। और जो औरतें साइकिल चला चला कर साइकिल सीख लेती थी, फिर उसके बाद वो दूसरे औरतों को ट्रेन करती थी, यानी कि वो दूसरे औरतों को साइकिल चलाना सिखाती थी। तो ऐसे क्या होता है, सभी औरतें सीख जाती है साइकिल चलाना और बहुत सारी औरतें वहाँ पर ज्वाइन होती है न्यू साइकिलिस्ट मूवमेंट में। तो ये औरतें साइकिलिंग सीखने के बाद अपने बहुत सारे काम करती थी इस साइकिल के द्वारा, और कभी-कभी ये साइकिल का मल्टीटास्किंग में यूज़ करती थी, यानी कि ये एक साथ बहुत सारे काम करती थी एक दिन में इन साइकिल से। तो इतने साइकिल यूज़ करने से क्या हुआ, reduce their dependency on public transport. तो इनसे उनका पैसा भी बचता था, मतलब कि उन्हें पब्लिक ट्रांसपोर्ट जैसे कि ऑटो रिक्शा इन सब का यूज़ करना नहीं पड़ता था। सेल मोर गुड्स, और बहुत सारे औरतें साइकिल में गुड्स यानी कि सामानें बेचती थी। वैसे अच्छे से बताऊँ तो दोस्तों, बहुत सारी ऐसे औरतें होती है जो एक जगह पर बैठकर अपने सामान को बेचती है, जिससे कि उनके पास ज़्यादा कस्टमर्स नहीं आ पाते, तो इसलिए ये साइकिल्स का यूज़ करती थी और सभी को सामानें बेचती थी। Take care of their children. और साइकिल में जो सीट होता है ना, उसमें ये अपने बच्चे को भी बैठा कर रखती थी। Save time and money for their comfort, और इससे वो बहुत सारे पैसे भी कमा लेती थी। सो स्टार्टिंग में जब ये मूवमेंट स्टार्ट हुआ, यानी कि सभी औरतें जब साइकिल सीख रही थी और दूसरे को सिखा रही थी, उस समय बहुत सारे मर्द इंसान थे, यानी कि मर्द थे जो कि इसे अपोज कर रहे थे, यानी कि उन्हें ये अच्छा नहीं लगता था कि औरतें साइकिल चला रही है। तो अब क्या होता है, जो जो मेंस अपोज कर रहे थे, यानी कि जो जो लोग कह रहे थे कि ये सब सही नहीं है, तो उन, उन पर बहुत सारे वोमेंस ने अटैक किया। वोमेंस मतलब वॉलंटियर्स ने, जो कि चाहते थे कि औरत साइकिल सीखे, तो इन्हीं लोगों ने मर्द के ऊपर अटैक किया। और इस मूवमेंट के दौरान मुथु बस्कारन ने एक गाना यानी कि एक एंथम सॉन्ग लिखा था।
यह है डीसी शीला रानी। तो इन्होंने बहुत सारे औरतों को हेल्प किया था ताकि उन्हें बैंक से लोन मिल सके। अच्छा, औरतें यहाँ पर बैंक से लोन क्यों लेती थी? क्योंकि दोस्तों वो साइकिल को ख़रीद सके। तो इससे बहुत सारे औरतों को कॉन्फिडेंस मिला और उन औरतों में से एक औरत ऐसी थी जिन्होंने कहा था कि मेरे लिए साइकिल में बैठना बिल्कुल प्लेन में बैठने के जैसा है। तो दोस्तों यहीं पर ये एंड होता है। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ में आ गया होगा। मैंने इसे दोस्तों पॉइंट बनाकर छोटा कर दिया था। तो अब आपसे मुलाकात होगी अगले वीडियो के साथ। और हाँ दोस्तों, मेरे एक और चैनल है जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, तो आप जाए और उस चैनल को भी Subscribe कर ले।